हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ और सुरक्षित हैं। बच्चों, आज हम आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक से तीसरे अध्याय को पढ़ने जा रहे हैं, जो कि एक बहुत ही रोमांचक कहानी है, जिसे लिखा है प्रसिद्ध कहानीकार प्रेमचंद जी ने। कहानी का नाम नादान दोस्त है। जैसे कि आपने शीर्षक पढ़ा, नादान दोस्त, वे नादान दोस्त कौन हैं, उनको नादान क्यों कहा गया है, यह आपको कहानी को पढ़ने पर ही पता चलेगा। तो चलिए पाठ का आरंभ करते हैं। केशव के घर कार्निश के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहां आते जाते देखा करते। सवेरे दोनों आंखें मलते कार्निश के सामने पहुंच जाते, यानी कि सुबह उठते ही वो कार्निश के सामने पहुंच जाते और चीड़ा और चिड़िया दोनों को वहां बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को न मालूम क्या मज़ा मिलता। दूध और जलेबी की सुध भी न रहती थी। बच्चों को दूध और जलेबी कितनी पसंद होती है, पर उससे भी अधिक उनको क्या पसंद था, उस चिड़िया और चिड़िए को देखना। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते। अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह निकल आएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा है। लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई नहीं। केशव और श्यामा के घर के कार्निश पर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। उसी चिड़िया के अंडों को लेकर केशव और श्यामा के मन में तरह तरह के सवाल आ रहे थे, लेकिन इन सवालों का जवाब वो किन से पूछे, इनका जवाब देने वाला कोई नहीं था। न अम्मा को घर के काम धंधों से फुर्सत थी, न बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे लिया करते थे, यानी कि एक दूसरे से ही बातचीत कर कर दोनों अपने सवालों के जवाब ढूंढ लिया करते थे। श्यामा कहती, क्यों भैया, बच्चे निकलकर फुर से उड़ जाएंगे? केशव विद्वानों जैसे गर्व से कहता, क्योंकि वो बड़ा था इसलिए वो सोचता था कि उसको श्यामा से कुछ अधिक पता है। नहीं रे पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ेंगे। श्यामा बच्चों को क्या खिलाएगी बेचारी।
केशव इस पेचीदा सवाल का जवाब कुछ न दे सकता था। इस तरह तीन चार दिन गुजर गए। दोनों बच्चों की जिज्ञासा दिन ब दिन बढ़ती जाती थी। जिज्ञासा यानी कि किसी चीज़ को जानने की इच्छा। अंडों को देखने के लिए वे अधीर हो उठते। अधीर यानी कि उनमें धैर्य खत्म हो जाता, उनमें धैर्य न रहता। उन्होंने अनुमान लगाया कि अब ज़रूर बच्चे निकल आए होंगे। बच्चों के चारे का सवाल अब उनके सामने आ खड़ा हुआ। चारा यानी कि चिड़िया जो खाती है वह भोजन। कि बेचारे बच्चे अब क्या खाएँगे? चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे। गरीब बच्चे भूख के मारे चूं चूं कर कर मर जाएँगे। श्यामा और केशव को उनके प्रति चिंता हो रही थी कि चिड़िया इतनी छोटी सी है, वो इतना सारा दाना कैसे जुटाएगी और उसके बच्चे बिना खाए मर जाएँगे। इस मुसीबत का अंदाज़ा करके दोनों घबरा उठे, यानी कि दोनों को बहुत ही डर लगने लगा। दोनों ने फैसला किया कि कार्निस पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। श्यामा खुश होकर बोली, तब तो चिड़िया को चारे के लिए कहीं उड़कर न जाना पड़ेगा ना। केशव, नहीं, तब क्यों जाएगी? श्यामा फिर सोचती है और अपने भाई से पूछती है, क्यों भैया, बच्चों को धूप न लगती होगी? केशव का ध्यान इस तकलीफ़ की तरफ़ न गया था, यानी कि केशव ने अब तक इस विषय में नहीं सोचा था। तो बच्चों, आज इस पाठ को हम यहीं तक पढ़ेंगे। आप आज पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।